नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। तो आज जो हमारा चर्चा का मुद्दा है वो है वोकल फॉर लोकल, यानी हमको अपने स्थानीय उत्पादों के लिए आवाज़ उठानी है या आवाज़ बनना है। और अगर इस आवाज़ की बात करें, इस नारे की बात करें, इसकी शुरुआत हुई थी मई 2020 में, जब कोरोना की पहली लहर आई थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन के ऐलान के समय ही एक बात कही थी कि लोकल फॉर वोकल, अगर हम अपने स्थानीय उत्पादों को उपयोग करेंगे, अपने जो भाई हैं, जो हमारे देश के नागरिक हैं, उनसे बनाए हुए उत्पादों को उपयोग करेंगे, स्थानीय उत्पादों का उपयोग करेंगे, तो निश्चित रूप से जो हमारी समस्या है, जो आर्थिक विकास है, वो तेज़ी से बढ़ेगा और इस वैश्विक महामारी से हम मजबूती के साथ लड़ सकेंगे। अगर कोरोना की बात करें तो कोरोना की शुरुआत 2019 में हुई थी चीन में। उसके बाद कहा जा रहा था कि ये जो बीमारी है केवल चीन तक ही सीमित रहेगी, पर तमाम अंदाज़ों को, तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए ये बीमारी वैश्विक महामारी के रूप में स्थापित हो गई। स्थापित इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कोई लहर बीमारी आती है तो उसका एक चरण होता है, पर यहाँ पर तो देखना जा रहा है कि यहाँ पर पहला चरण, पहली लहर, दूसरी लहर, तीसरी लहर और अब सुनने में आ रहा है चौथी लहर भी आ रही है, जिसके की केसेस मिलना शुरू भी हो गए हैं। तो जब हिंदुस्तान में 2020 में कोरोना की शुरुआत हुई और जो सबसे पहले मरीज मिलने शुरू हुए वो मिलने शुरू हुए आगरा से, प्रेम की नगरी आगरा। और वहाँ पर जब मिलने शुरू हुए उसके बाद सरकार सक्रिय हुई, फ्लाइटों से लेकर तमाम चीज़ों पर रोक लगाई गई और लॉकडाउन लगाना गया। और लॉकडाउन लगाने के बाद जो लोग थे उनको अपने घरों में कैद होना पड़ा। भाई जाहिर सी बात है, अगर आपको अपने आप को सुरक्षित रखना है कोरोना जैसी वैश्विक महामारी से, तो आपको लॉकडाउन का पालन करना पड़ेगा। और वो लॉकडाउन के पालन के समय तमाम आर्थिक जो गतिविधियां थीं वो रुक भी गई। तो जिस, जिससे को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मई 2020 में लोकल और वोकल का नारा दिया। तो ये लोकल फॉर वोकल क्या था और कैसे इस नारे के बाद से हिंदुस्तान में जो एक आधार, एक क्रियाशीलता स्थानीय उत्पादों के लिए शुरू हुई, वो बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए मेरी रिपोर्ट।
कोरोना महामारी आज दुनिया के लिए एक चुनौती बन गई है। पहली लहर के बाद भयानक असर दिखाने वाली दूसरी लहर, फिर ओमिक्रॉन वाली तीसरी और अब चौथी लहर के आने की आहट दिखने लगी है। और इस वैश्विक चुनौती के बीच अपने आप को बचाए रखने के साथ-साथ आर्थिक विकास को भी बनाए रखना किसी भी देश के लिए सबसे बड़ा मुद्दा रहा है, जिस पर भारत ने बेहतर तरीके से काम करते हुए खुद को आर्थिक विकास के दौर में बनाए रखा। 2020 में जब कोरोना महामारी की शुरुआत हुई थी, तब केंद्र सरकार ने 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज को जारी करते हुए लॉकडाउन की घोषणा की। उस दौरान मई 2020 में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा एक बड़ा नारा दिया गया। वो नारा था वोकल फॉर लोकल, यानी अब स्थानीय उत्पाद के लिए आवाज उठाना, स्थानीय उत्पाद को उपयोग करना और स्थानीय उत्पाद को आगे बढ़ाने के लिए काम करना। और स्टार्टअप और मेक इन इंडिया नीति इस अभियान के नारे के लिए एक नींव के रूप में स्थापित भी हो गई। और साथ ही साथ कौशल विकास जैसे महत्वपूर्ण संकल्प ने इस मुहिम को और मजबूत कर दिया। और कहा जाने लगा कि देश में आर्थिक आधार को मजबूत करने के साथ-साथ बेरोजगारी जैसे अमर मुद्दे को भी खत्म करने में सफल हो सकेंगे। इसलिए कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी एक उम्मीद से भरा दूरदर्शी बयान देते हुए कहा कि अगले 25 साल हम वोकल फॉर लोकल की भावना को अपनाते हुए जीवन यापन करेंगे, यानी अपनी जीवन शैली में स्थानीय उत्पाद को तवज्जो देते हुए स्वरोजगार व्यवस्था पर आधारित होकर बेरोजगारी जैसी विकराल समस्या को खत्म कर सकेंगे। पर प्रधानमंत्री के इस संदेश से तो एक ही बात साबित हो जाती है कि आने वाले समय में हमको सरकारी नौकरी पर न निर्भर होकर बल्कि खुद नौकरी देने वाला बनना होगा, क्योंकि 140 करोड़ की आबादी में जनता को नौकरी उपलब्ध कराना केवल कागज पर ही संभव हो सकता है, धरातल पर नहीं। इसलिए प्रधानमंत्री की बात आने वाले समय के लिए बिल्कुल ठीक है और हमको आत्मनिर्भर भारत बनना है, विश्व का सिरमौर या विश्व गुरु बनना है। उसके लिए हमको एक ही बात दोहराना और अपनाना है, वो है वोकल फॉर लोकल।
तो आपने देखा किस तरह से इस पूरे महामारी में, पूरे समय में किस तरह से लोग काम करते रहे और अपने आप को बचाने के साथ-साथ जो कंपनियां हैं उन्होंने बेहतर काम किया। और बड़ी कंपनियों की अपेक्षा अगर हम आपको बता दें तो बड़ी कंपनी तब भी लोगों की कमी रही, क्योंकि वहाँ पर जो उनके जो काम करते थे लोग वो अमूमन बहुत ज़्यादा संख्या में अपने अपने घर लौट चुके थे कोरोना महामारी के चलते। पर जो स्थानीय कंपनी थी, जो जो स्थानीय लेबरों पर आधारित थी, वो लगातार चलती रही और जो वोकल फॉर लोकल का जो नारा था वो यहाँ पर अपने यथार्थ स्थिति को मजबूत करते हुए दिखाई दे रहा था। उसके बाद जो क्रियाशीलता हुई, उस क्रियाशीलता का ये नतीजा हुआ कि हम मेक इन इंडिया स्टार्टअप की तमाम नीतियों के बीच वोकल फॉर लोकल को भी मजबूती के साथ जनता के बीच ला पाए और जनता ने उस नारे का पूरा सम्मान भी किया और जो स्थानीय उत्पाद हैं वो भी बेहतर तरीके से मार्केट में स्थापित होने लगे। कहीं ना कहीं देखा जाता था कि लोग बहुराष्ट्रीय कंपनियों के तुलना में उन कंपनियों को कम महत्व देते हैं, क्योंकि उनका ये सोच होती है कि ये दिल्ली से बन के आ रही है या महाराष्ट्र से बन के आ रही है तो चीज़ अच्छी है, और जो चीज़ लखनऊ में बन रही है, जो चीज़ झांसी बन रही है, जो चीज़ कानपुर में बन रही है, वो चीज़ हो सकता है कि ज़्यादा अच्छी ना हो। पर इन तमाम धारणाओं को यहाँ पर गलत साबित कर दिया गया। और सबसे बड़ी बात है, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर ODOP one district one product के हिसाब से एक अलग ही नीति अपनाई गई, जिसका लाभ भी लोगों को मिलता दिखाई दिया। और इस वोकल फॉर लोकल पर अब दोबारा सुनवाई इसलिए शुरू हुई, दोबारा ये नारा फिर चर्चा में आया, क्योंकि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़ी बात की और बड़ा नारा दिया। उन्होंने कहा, एक दूरदर्शी बयान, कि अगर हम आने वाले 25 साल तक लगातार वोकल फॉर लोकल यानी स्थानीय उत्पादों का उपयोग करेंगे, जीवन यापन में, जीवन शैली में स्थानीय उत्पादों का उपयोग करेंगे, तो बेरोजगारी जैसी अमर अमर इसलिए बोलता हूँ क्योंकि ये समस्या बहुत लंबे समय से चली आ रही है, इसका समाधान ना हो पाता है, तो इस अमर समस्या को हम ख़त्म कर सकेंगे। और निश्चित रूप से उनका जो ये नारा आया है वो नारा इस समय आया है जब हम देख रहे हैं लगातार कोरोना की चौथी लहर के मामले देश में बढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश समेत दिल्ली एनसीआर में किस तरह से मामले बढ़ रहे हैं वो आपके सामने है। आज उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में लगभग लगभग 2200 कोरोना के संक्रमित केस दर्ज हुए। तो यहाँ पर जब चौथी लहर आ रही है तो जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कही कि हम बेहतर कर रहे हैं, हम बेहतर से काम कर रहे हैं, हमारे पास स्टार्टअप भी है, हमारे पास आत्मनिर्भर भारत भी है, हमारे पास मेक इन इंडिया भी है और हमारे पास वोकल फॉर लोकल भी है, पर इस मुहिम को तभी मजबूती मिल पाएगी, इस मुहिम को हम तभी बेहतर कर पाएंगे जब इस मुहिम को हम अपने साथ आत्मसात करेंगे। आत्मसात का अर्थ होता है इस मुहिम को अपनाना और मन से इसको स्वीकार करना, इसको आत्मसात बोलते हैं। और आत्मसात जीवन शैली में किसी भी उत्पाद को अपनाना बहुत ज़रूरी होता है। कुछ उत्पाद ऐसे होते हैं जो हमारी जीवन शैली में विशेष महत्व रखते हैं, उनके बिना तो हमारी दिनचर्या को हम मान ही नहीं सकते हैं। चाहे वो दूध हो गया, चाहे वो सब्जी हो गई, चाहे खाद्य वस्तुएं हो गई, चाहे चाय की पत्ती हो गई, चाहे अन्य बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपके जीवन शैली को प्रभावित करती हैं, उन जीवन शैली में आपकी बहुत बड़ी भूमिका अदा करती हैं। और अगर उन चीज़ों को हम स्थानीय उत्पाद, चाहे वस्त्र हो गए, तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम बहुराष्ट्रीय कंपनियों का अमूमन उपयोग करते हैं। और जो देश की मुद्रा है वो जाहिर सी बात है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां अलग देशों की कंपनियां होती हैं, वो भारत में अपना सेटअप डालती हैं और तमाम तरीके से उत्पाद निकालती है। जब हम उन उत्पादों का उपयोग करते हैं, निश्चित रूप से हमारी मुद्रा बाहर जाती है। पर अगर हम स्थानीय उत्पादों का उपयोग करेंगे तो निश्चित रूप से जो हमारी देश का पैसा वो हमारे देश में ही रहेगा। ये सबसे बड़ा लाभ हमको मिलेगा अगर हम वोकल फॉर लोकल को हृदय से अपनाएंगे। और साथ ही साथ जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि बेरोजगारी समस्या हल हो जाएगी, निश्चित रूप से बेरोजगारी बड़ी समस्या है। अगर हमारे देश की बात करें तो लगभग लगभग सैंतालीस लाख केंद्रीय कर्मचारी हमारे देश में हैं। और अगर राज्य कर्मचारियों की बात करें तो कहीं 16 लाख है, कहीं अगर उत्तर प्रदेश की बात करें यहाँ 16 लाख है, मध्य प्रदेश की बात करें यहाँ 3 लाख है, कहीं 4 लाख है, कहीं 5 लाख है, इस तरह से स्थानीय राज्य कर्मचारी हैं। पर अगर इन सब का आंकड़ा हम देखें तो आंकड़ा इतना नहीं होता है कि बेरोजगारी जैसी समस्या को हल किया जा सके। भाई हिंदुस्तान की आबादी आज के समय में 140 करोड़ के लगभग है, ज़्यादा ही है और लगातार बढ़ रही है। पर रोजगार इतनी तेजी से बढ़ना जनसंख्या के मीटर के हिसाब से संभव नहीं है। और सबको सरकारी नौकरी उपलब्ध कराना ये सरकार के लिए बिल्कुल मृग मरीचिका है, यानी दिखता है पानी है पर पानी नहीं है। तो मृग मरीचिका के बीच हम तमाम चीज़ें कागज़ पर तो दिखा सकते हैं, पर धरातल पर उसको साकार करना बहुत बड़ा काम है और लगभग लगभग असंभव ही है। इसलिए देश में स्वरोजगार की भावना को उन्नत किया जा रहा है, स्वरोजगार की भावना को पैदा किया जा रहा है और देश के युवाओं को बताया जा रहा है कि हमको नौकरी लेने वाला नहीं, हमको नौकरी देने वाला बनना है। और इस नौकरी देने वाले वाली भावना के बीच आत्मनिर्भर भारत की भावना, मेक इन इंडिया की भावना, और वोकल फॉर लोकल, स्थानीय उत्पाद को जीवन शैली में अपनाना, जीवन शैली में उपयोग करना की भावना होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब देश के युवा स्वरोजगार को अपना मुहिम बनाएंगे, स्वरोजगार को अपना आधार बनाएंगे, स्वरोजगार को अपनी जीवन शैली में शामिल करेंगे, तो निश्चित रूप से जो बेरोजगारी की समस्या है वो बहुत हद तक हल भी हो जाएगी। हल इसलिए हो सकती है क्योंकि स्वरोजगारी वो माध्यम है जब हम देश के 140 करोड़ के लोगों के बीच में अपनी बात रख सकते हैं, अपना प्रोडक्ट रख सकते हैं और साथ ही साथ तमाम बेरोजगार युवाओं को रोजगार ही दे सकते हैं। क्योंकि सरकारी रोजगार देना, राज्य कर्मचारी बनना अब हर युवा के लिए संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो प्रतियोगिता प्रक्रिया, आरक्षण प्रक्रिया और तमाम ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिसके चलते बहुत सारे युवाओं का सपना टूट जाता है। क्योंकि जो नौकरी पाने वाले होते हैं वो तमाम जो चरण है उसको पूरा करते हुए तब उच्चतर नौकरी पर पहुंचते हैं। और ज़रूरी नहीं कि जितने बच्चे, जितने विद्यार्थी उस प्रतियोगी एग्ज़ाम को दें वो उस प्रतियोगी एग्ज़ाम को पास कर लें। उसमें भी तमाम तरह की प्रक्रिया, तमाम तरह के चरण हैं। उसके बाद अगर 100 लोगों ने एग्ज़ाम दिया, अगर केवल 20 लोगों का सिलेक्शन हुआ तो 80 लोग बेरोजगार होते हैं और 80 लोगों की जब नौकरी नहीं लगती है तो कहीं ना कहीं निराशा होती है। दोबारा फैसला करते हैं और सोचते हैं कि हम दोबारा इसको एग्ज़ाम को देंगे, और जब दोबारा एग्ज़ाम होता है हो सकता है 80 में से 60 लोग एग्ज़ाम देते हो, 20 लोग सोच चुके हों कि नहीं अब एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा, हमसे नहीं हो पाएगा, हम नहीं कर पाएंगे। तो ये भावना भी पनपती है और कहीं ना कहीं भावना हताशा को भी जन्म देती है। पर जब हमारे देश के युवा एक बार स्थित करेंगे कि हमको आईएएस, आईपीएस जैसी बड़ी नौकरियों को ज़्यादा तवज्जो ना देते हुए, उनके बारे को और उनके टारगेट ना करते हुए, अगर हमको ये सोचना है कि हम अपने देश के लिए बेहतर काम करना है, हम अपने देश को विश्व गुरु बनाना चाहते हैं, हम अपने देश को विश्व का सिरमौर बनाना चाहते हैं और हम स्वरोजगार करेंगे, हम नौकरी देना वाला बनेंगे, तो उससे एक अलग तरह की पटकथा तैयार होगी। उस पटकथा का जब परिणाम सामने आएगा तो वो आएगा आत्मनिर्भर भारत। उस पटकथा, उस व्यवस्था का जब परिणाम सामने आएगा तो वो आएगा सुरक्षित भारत। उस संघर्ष का जब परिणाम सामने आएगा तो वो नाम आएगा उन्नत भारत, आर्थिक विकास पर सुदृढ़ भारत। और ये तभी संभव हो सकता है जब हमारे देश में लोग स्वरोजगार की भावना को अपने अंदर आत्मसात कर पाए।
स्वरोजगार की भावना को बेहतर करना, स्वरोजगार की भावना को आगे बढ़ाना, स्वरोजगार की भावना से देश में एक माहौल बनाना बहुत ज़रूरी है और सरकार इसके लिए प्रयास भी कर रही है। आत्मनिर्भर भारत की तरह, मेक इन इंडिया की तरह, स्टार्टअप की तरह तमाम तरह की योजनाएं ऐसी हैं जिनमें लोगों को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास किया जाता है और जो ऋण प्रक्रिया है वो भी बड़ी सरल कर दी गई है। पर हाँ, अभी भी तमाम जगहों पर ऐसी व्यवस्थाएं लागू हैं जिनसे एक युवा स्वरोजगार करने की सोचता तो है पर स्वरोजगार डाल नहीं पाता है, शुरुआत नहीं कर पाता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रक्रिया थोड़ी जटिल भी नज़र आती है, क्योंकि तमाम तरह की जो व्यवस्थाएं हैं, तमाम तरह की जो अर्हताएँ हैं या तमाम तरह की जो व्यवस्थाएं बनी है कि आपको अपना रोजगार शुरू करने के लिए ऐसी ऐसी व्यवस्थाओं का पालन करना होगा, वो कहीं ना कहीं उनके जो सपने को तोड़ने का काम करती है। और यहाँ पर सरकार को अगर इन चीज़ों को ख़त्म करना है और वास्तव में स्वरोजगार की भावना को बढ़ाना है, वोकल फॉर लोकल अपनाना है, ओडीओपी को उन्नत करना है, ओडीओपी को एक वैश्विक मंच देना है, तो निश्चित रूप से उनको ऐसी व्यवस्थाएं करनी पड़ेंगी जिससे कि स्वरोजगार की जो प्रक्रिया है, लोगों को जो कंपनी लगाने की प्रक्रिया है, अपना निवेश करते हुए या गवर्नमेंट का जो निवेश लेते हुए एक बेहतर तरीके से रोजगार को विकसित करने की जो प्रक्रिया है वो सरल हो जाए। सरकार प्रयास करती है और तमाम तरह की योजनाएं, चाहे वो प्रधानमंत्री के नाम से हो चाहे मुख्यमंत्री के नाम से हो, चल रही हैं, पर जो अनुपात आना चाहिए, जो आंकड़ा आना चाहिए, वो अब तक आंकड़ा आ नहीं पाया है। अगर प्रदेश उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर भी इन्वेस्टर समिट हुई थी और लगभग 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 तीन लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट की बात हुई थी और तमाम इन्वेस्टमेंट उसमें आए, पर कोरोना महामारी की वैश्विक बीमारी के चलते तमाम योजनाएं लंबित हो गई। और इस बार उत्तर प्रदेश में जब योगी सरकार का दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ है तो योगी सरकार ने बड़ी बेहद इन्वेस्टर समिट को करने का निर्णय किया है और उनका मानना है इस समिट के माध्यम से हम बड़ी संख्या में निवेश को उत्तर प्रदेश में लाएंगे, जिससे कि उत्तर प्रदेश में जो बड़ी आबादी वाला राज्य है देश की, वहाँ पर बेरोजगारी की समस्या को बहुत हद तक हल किया जा सके। पर यहाँ पर निवेश को लाने के साथ साथ स्वरोजगार की भावना को मजबूत करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको जो भी चीज़ें हैं, जो भी बात है, जो भी नारा है, जो भी संकल्प है, उसको आपको धरातल पर उतारना पड़ेगा। धरातल पर उतारने के लिए आपको संकल्प से जुड़ी हुई तमाम व्यवस्थाओं को ठीक करना पड़ेगा और मजबूत करना पड़ेगा और पारदर्शी करना पड़ेगा, क्योंकि रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा सबसे बड़ी जो बात होती है वो होती है रोजगार। अगर सरकारी व्यवस्थाओं से मकान मिल रहे हैं, सरकारी व्यवस्थाओं से अन्न मिल रहा है, और पर कपड़ा और तमाम जीवन की ज़रूरी वस्तुओं को उपयोग करने के लिए, उनको मुहैया कराने के लिए आपको पैसा कमाना पड़ता है और पैसा आपको या फिर नौकरी करनी पड़ेगी या फिर आपको स्वरोजगार लगाना पड़ेगा।
तो देश में तमाम तरह की व्यवस्थाएं हैं, पर अभी तमाम ऐसे हमको काम करने पड़े, सरकार को काम करने पड़ेंगे जिससे कि विस्तृत रूप से स्वरोजगार की भावना पनप सके। इंटीग्रेटेड आपको व्यवस्था लगानी पड़ेगी, आपको फूड पार्क लगाने पड़ेंगे, आपको फूड इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए कदम उठाने पड़ेंगे, क्योंकि जो फूड इंडस्ट्री है वो ऐसी इंडस्ट्री है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। कहा जाता है ना फूड फॉर ऑल, यानी अगर खाना है, जब तक मनुष्य है, जब तक लोग हैं, तब तक खाद्य वस्तुएं की जो परंपरा है, बनने की परंपरा है, उनके निर्यात की परंपरा है, उनकी लागत की परंपरा है, उनका उत्पादन की परंपरा है, वो हमेशा चलती रहेगी। क्योंकि जब तक इंसान खाएगा तब तक फूड इंडस्ट्री हमेशा चलती रहेंगी, चाहे बहुराष्ट्रीय हो और चाहे स्थानीय हो। तो यहाँ पर जब हम उन कंपनियों को बेहतर करने की सोचते हैं तो साथ ही साथ हमारे मन में ये विचार भी आता है कि फूड इंडस्ट्री को कैसे बेहतर किया जाए, खाद्य प्रसंस्करण विभाग को कैसे बेहतर किया जाए, कैसे उन्नत तकनीकी को लाया जाए, कैसे छोटे छोटे स्वरोजगार को शुरू कर सकते हैं, कैसे हम स्वरोजगार को केवल घर के कमरे से शुरू कर सकते हैं। जैसे आजकल चलता है, आपने मशरूम जैसी खेती के नाम सुना है, वो घर के दो कमरे से शुरू हो सकती है और लोग कर रहे हैं। कैसे हम तमाम तरह के फास्ट फूड बना सकते हैं, कैसे हम तमाम तरह के ड्राई ड्राई हाइड्रेटेड प्रोडक्ट बना सकते हैं। और इन तमाम चीज़ों के लिए सबसे पहले जो बात सामने आती है वो आती है व्यवस्थाएं और प्रक्रिया। तो यहाँ पर सरकार को केवल एक ही माध्यम स्थापित करना है कि जो प्रक्रिया है उसको बेहतर किया जाए, क्योंकि लोकल फॉर वोकल या वोकल फॉर लोकल बात तो एक ही है। अगर आप स्थानीय उत्पाद को बेहतर करना चाहते हैं, आप चाहते हैं लोग उसका उपयोग करें, तो उसको आपको हर जगह मुहैया कराना पड़ेगा। आपको तमाम ऐसी इंडस्ट्री, छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज हर ज़िले में खुलवानी पड़ेंगी, जिससे कि वहाँ के लोगों की जो जीवन शैली से जुड़ी वस्तुएं हैं वो उनके स्थानीय क्षेत्र में ही मुहैया हो जाएं। उसके लिए उनको अन्य ज़िले में या अन्य बहुराष्ट्रीय कंपनी का राह ना ताकनी पड़े। और साथ ही साथ जो दुकानदार भाई हैं, जो हमारे व्यापारी भाई हैं, जो उन चीज़ों को बेचते हैं, उनकी भी जिम्मेदारी है कि जो स्थानीय उत्पादन करता है, जो स्थानीय एंटरप्रेन्योर हैं, जो स्थानीय कंपनियों के मालिक हैं, जो छोटी-छोटी कंपनियों के माध्यम से चीज़ें बना रहे हैं, उनको भी आगे बढ़ाएं और उनसे उत्पाद खरीदें और उन उत्पादों को बेचें। भले ही उसमें जो लाभ हो कम हो, पर अपने देश का पैसा अपने देश में रहेगा और ये देश की अर्थव्यवस्था को बड़ा मजबूत करेगा, काम करेगा। और जो प्रधानमंत्री ने, नरेंद्र मोदी ने बड़ा बयान दिया है, दूरदर्शी बयान दिया है कि अगले 25 साल तक अगर हम बेहतर काम करेंगे, ओ डी ओ पी को आगे बढ़ाएंगे, वोकल फॉर लोकल की भावना के साथ चलेंगे तो निश्चित रूप से बेरोजगारी की समस्या का हल हो सकेगा। क्योंकि अब देश के जो नेता है, जो नेतृत्व है, सरकारें हैं, वो लगातार यही प्रयास कर रही हैं कि देश के युवाओं को जागृत किया जाए और वो देश के विकास में कंधे से कंधा मिलाकर चल सके। अभी हाल में हमने देखा था जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी बड़ा बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि आने वाले 25 सालों में अगर सरकार कोई भी रहे, पर अगर देश के युवा बेहतर तरीके से काम करते नजर आएंगे, संघर्ष करेंगे, मेहनत करेंगे, तो निश्चित रूप ही भारत कई गुना आगे होगा। भारत विश्वगुरु बन सकेगा, भारत सिरमौर बन सकेगा। पर कहा जाता है किसी देश के विकास की डोर, जो विकास का जो आधार है, वो युवा ही होते हैं और युवाओं के कंधों पर ही विकास की नींव रखी जाती है। और निश्चित रूप से यहाँ पर युवाओं को आगे आना पड़ेगा और निर्णय लेने पड़ेंगे, ऐसे निर्णय जो देश के सबसे बड़े मुद्दे यानी बेरोजगारी को ख़त्म करने में सफल साबित होंगे। तो अपनी इस चर्चा में हम स्पष्ट रूप से एक बात कहना चाहते हैं कि देश के प्रधानमंत्री ने अगर जो नारा दिया है वोकल फॉर लोकल को दोबारा उन्होंने जनता के बीच सुनाया है, पहले मई 2020 में कहा था और अब अप्रैल 2022 में, तो कहीं ना कहीं इस जो नारे का एक महत्व है और महत्व इसलिए ज़रूरी है क्योंकि चौरी कोरोना महामारी की चौथी लहर आ रही है और उसके केसेस मिलना शुरू हो चुके हैं। अभी चौथी लहर कितनी संक्रामक है, कितनी खतरनाक है, कितनी भयानक है, ये तो फिर आने वाले समय बताएगा। पर अगर हम इस वैश्विक कोरोना महामारी के बीच स्थानीय उत्पादों को बढ़ावा देंगे, वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देंगे, आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देंगे, मेक इन इंडिया की भावना को समझेंगे, तो निश्चित रूप से हम पूरी मजबूती के साथ इस वैश्विक महामारी से लड़ सकेंगे और एक बेहतर कल लोगों के सामने ला सकेंगे। तो आज की चर्चा में हमने ये बात स्पष्ट की कि अगर हमको वोकल फॉर लोकल के नारे के साथ आगे बढ़ना है, अगर हमको स्थानीय उत्पादों को आगे बढ़ाना है, अगर हमको अपने देश को बेरोजगारी जैसी विकराल समस्या से निजात दिलानी है, तो हमको बेहतर काम करने पड़ेंगे। और युवाओं की भी जिम्मेदारी है कि देश के प्रधानमंत्री की बात को मन में स्थान देते हुए स्वरोजगार की भावना को विकसित करें, आत्मनिर्भर भारत बने, मेक इन इंडिया की नीति को सफल बनाएं और साथ ही साथ स्थानीय उत्पादों को उपयोग करने की एक नीति बनाएं, लड़ें, संघर्ष करें और स्वरोजगार को विकसित कर उनको स्थानीय क्षेत्रों में दें। और लोगों से, जनता से उम्मीद करता हूं कि जनता भी इस स्थानीय उत्पादों को उपयोग करे, अपनी जीवन यापन की जो शैली है, जो जीवन यापन की चीज़ें हैं, जो जीवन उपयोगी वस्तुएं हैं, उस वस्तुओं के बीच इन स्थानीय उत्पादों को जगह दें। बहुराष्ट्रीय कंपनियां बहुत हैं, पर हमारे स्थानीय उत्पादक गिने चुने हैं और अब समय आ गया है कि स्थानीय तौर पे इतनी कंपनियां होनी चाहिए, इतने उत्पाद होना चाहिए कि हमको बहुराष्ट्रीय कंपनियों की तरफ देखना ही ना पड़े और हमारी सारी जीवन उपयोगी वस्तुएं हमको स्थानीय विक्रेता या स्थानीय उत्पादनकर्ता के माध्यम से ही मिल जाए, जिससे आने वाले समय में जो प्रधानमंत्री का सपना है, जो उनका दूरदर्शी व्यवस्था है, दूरदर्शी बयान है कि 25 साल बाद हम बेरोजगारी जैसी समस्या को हटा सकेंगे, वो पूरा हो सकेगा। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।